जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है वैसे वैसे अटलांटिक महासागर में डूबी पनडुब्बी टाइटन से जुड़ी उम्मीदें कमजोर होती जा रही हैं। बता दें, यह पनडुब्बी सन 1912 में डूबे टाइटैनिक जहाज का मलबा देखने के लिए पर्यटकों को लेकर जाती है। अजीब बात है कि पनडुब्बी को ऑपरेट करने वाली कंपनी के मालिक का डूबे हुए टाइटैनिक से गहरा रिश्ता है। बता दें, उनकी पत्नी के परदादा दादी की मौत उस हादसे में हो गई थी। उनका एक सीन उन्नीस सौ सत्तानवे में रिलीज हुई फिल्म टाइटैनिक में नजर आया था। रविवार को पनडुब्बी गायब हुई थी और अब सिर्फ कुछ ही घंटे बचे हैं जब इस पर ऑक्सीजन खत्म हो जाएगी। वहीं आपको बता दें, टाइटन पनडुब्बी को अमेरिका स्थित ओशन गेट ऑपरेट करती है। साल 2009 में इस कंपनी की शुरुआत स्टॉकटन रश ने की थी और वह भी इस पनडुब्बी में सवार हैं। बता दें, स्टॉकटन की पत्नी वेंडी के परदादा दादी इसिडोर और ईडा स्टार्स टाइटैनिक पर फर्स्ट क्लास पैसेंजर थे। ये वो दो सबसे अमीर लोग थे जो जहाज पर सवार हुए थे। स्टार्स मैसीज डिपार्टमेंटल स्टोर के मालिक थे। सन उन्नीस सौ छियासी में वेंडी की शादी स्टॉकटन से हुई थी। वेंडी ने खुद तीन बार ocean gate expeditions में हिस्सा लिया है। वह पिछले दो साल में टाइटैनिक का मलबा देखकर आ चुकी हैं। वह कंपनी की कम्युनिकेशन डायरेक्टर हैं। इसके अलावा कंपनी की चैरिटेबल फाउंडेशन में काफ़ी समय से बोर्ड मेंबर भी हैं। उनके पति स्टॉकटन ही पनडुब्बी को ऑपरेट कर रहे हैं। वहीं आपको बता दें, इस घटना के बाद से वेंडी रश खामोश हैं और किसी भी तरह की टिप्पणी उनकी तरफ से नहीं की गई है। रश के पूर्वजों की लव स्टोरी को टाइटैनिक की सबसे खूबसूरत लव स्टोरी माना जाता है। आर्काइव में मौजूद रिकॉर्ड्स के मुताबिक स्टार्स ने लाइफ बोट में बैठने से मना कर दिया था। उन्होंने अपनी सीट उस समय छोड़ दी जब महिलाओं और बच्चों को बचाने की कोशिश की जा रही थी। इंडा स्टार्स, जो 40 साल से इसिडोर की पत्नी थी, उन्होंने अपने पति का साथ छोड़ने से मना कर दिया था। इसके बाद दोनों ने एक दूसरे की बाहों में दम तोड़ा था। यह बात काफ़ी हैरान करने वाली है कि उनके पति स्टॉकटन रश ने कभी भी सुरक्षा को तवज्जो नहीं दी थी। वह हमेशा कहते हैं, सुरक्षा एक समय बर्बाद करने का तरीका है। रश ने सीबीएस रिपोर्टर डेविड पोक के साथ साल 2022 पॉडकास्ट में कहा था, अगर आप सुरक्षित रहना चाहते हैं तो बिस्तर से बाहर ना निकलें।
अपनी कार में ना बैठें, कुछ भी ना करें। जीवन के किसी पॉइंट पर आप कुछ जोखिम लेने जा रहे हैं और यह वास्तव में वह जोखिम किसी इनाम से कम नहीं है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।